नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल mr sb classes पर। जी हाँ दोस्तों, आइए आज के outsourcing कर्मचारियों से जुड़ी कुछ खबरों को जल्दी से जान लेते हैं, कहाँ से क्या खबर आई है। तो सबसे पहली खबर देख लेते हैं दोस्तों, आज यहाँ पर चंडीगढ़ से स्टार्ट कर लेते हैं। ईपीएफ ईएसआई जमा न करने पर दो कॉन्ट्रैक्टर को नोटिस। जी हाँ दोस्तों, बता दें आप लोगों को यहाँ पर गवर्नमेंट स्कूलों में काम करे दोस्तों जो ग्रुप डी के कर्मचारी हैं, कॉन्ट्रैक्ट पर जो लगे हुए हैं दोस्तों, उनका ईपीएफ और ईएसआई जमा न करवाने के कारण शिक्षा विभाग ने इन दो कॉन्ट्रैक्टर को दोस्तों यहाँ पर नोटिस जारी कर दिया है और इनको चेतावनी दे दी है कि अगर इनका ईपीएफ ईएसआई नहीं जमा करवाया जाता है समय रहते तो दोस्तों इनकी एक तो सिक्योरिटी राशि जब्त कर ली जाएगी जो एजेंसी की है, जो ठेकेदार की जो पहले से उनको ठेका लेते समय जमा करवानी होती है उसको, और साथ में ठेका रद्द करके कंपनी को ब्लैक लिस्ट कर दिया जाएगा। यहाँ पर स्पष्ट बता दें आप लोगों को, यहाँ पर अगस्त 2022 से मार्च 2023 तक का दोस्तों कर्मचारियों का जो है 32 ग्रुप डी कर्मचारियों का यहाँ पर ईपीएफ और ईएसआई रोका गया है। दूसरा इसी तरह का कुछ केस यहाँ पर भी है जिसमें ग्रुप डी के ही कर्मचारियों का केस है दोस्तों, 23 यहाँ पर कर्मचारियों का इन्होंने भी जो है ईपीएफ और ईएसआई रोका गया है। तो इस तरह के हालात को देखते हुए यहाँ पर शिक्षा विभाग चंडीगढ़ ने दोस्तों इनको लेटर जारी कर दिया है ठेकेदारों को, कॉन्ट्रैक्टर को, कभी इनका ईपीएफ ईएसआई जमा करवाइए वरना आपका पैसा जब्त कर लिया जाएगा जो सिक्योरिटी राशि है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर अंबाला भास्कर से खबर है, बराड़ा ब्लॉक के मिड डे मील वर्कर को मई महीने से नहीं मिली है सैलरी। जी हाँ दोस्तों, बता दें आप लोगों को, अगर 14 तक सैलरी नहीं मिली तो देंगे धरना। तो इन्होंने स्पष्ट कर दिया है, अगर 14 अगस्त तक इनको सैलरी नहीं दी जाती है तो दोस्तों ये धरना प्रदर्शन करने को मजबूर हो जाएंगे। तीन महीने से सैलरी न मिलने के कारण दोस्तों कर्मचारी परेशान है। मिड डे मील कर्मचारियों ने यहाँ पर धरना प्रदर्शन स्टार्ट कर दिया है और इन्होंने बताया है किस तरह से पिछली बार भी इनको एक महीने का आंदोलन करना पड़ा था, एक महीने का धरना देना पड़ा था, तब जाकर इनकी सैलरी आई थी। तो आप लोग देख पा रहे हैं कि मेहनत का पैसा लेने के लिए भी एक एक महीना दोस्तों धरना प्रदर्शन करना पड़ रहा है। सरकार का कोई ध्यान गरीब कर्मचारियों की तरफ नहीं है। बता दें यहाँ पर जो खंड शिक्षा अधिकारी बराड़ा है वो क्या कहते हैं Pramod Rana ji, mid day meal worker की सैलरी डब्ल्यू एच ओ से आती है, हो सकता है क्लर्कों की हड़ताल के कारण उनकी सैलरी रिलीज न हो पाई हो, संबंधित विभाग से ही पूरे मामले की जानकारी मिल सकती है। तो मिल सकती है तो जानकारी लेनी चाहिए और कर्मचारियों को संतुष्ट करना चाहिए। पता तो कम से कम किया ही जा सकता है अभी कर्मचारियों की सैलरी क्यों नहीं आ रही है, ताकि कर्मचारियों को बताया जा सके, ताकि सारी सारी की सारी चीज़ें स्पष्ट हो सकें भाई सैलरी किस कारण से रुकी हुई है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर हांसी बरवाला भास्कर से खबर है, मनरेगा मैट मजदूरों ने की है रैली, बोले मजदूरों को छह सौ रुपये प्रतिदिन के हिसाब से मिले काम। जी हाँ, यहाँ पर बता दें आप लोगों को, शहर की कपास मंडी में शुक्रवार को मनरेगा मैट मजदूर समिति ने यहाँ पर दोस्तों रैली की है और यहाँ पर मांग उठाई है कि साल के तीन पैंसठ दिन इनको काम दिया जाए और छह सौ रुपये दिहाड़ी प्रतिदिन के हिसाब से दी जाए। और जो मनरेगा मैट है, एक तो मजदूर होता है और एक मैट होता है, तो मैट को इन्होंने यहाँ पर मांग उठाई है कि इसको kaushal rojgar Nigam में दोस्तों काम दिया जाए, यानी कि इनको kaushal rojgar Nigam में जोड़ा जाए, अपडेट किया जाए इनके डाटा को। तो ये चाहते हैं कि इनको भी kaushal rojgar Nigam में ले लिया जाए। जींद भास्कर से देख लेते हैं, पीडब्ल्यूडी मैकेनिकल यूनियन ने सौंपा है मांगों को लेकर ज्ञापन। जी हाँ, पीडब्ल्यूडी मैकेनिकल कर्मचारी यूनियन ने दोस्तों यहाँ पर पूरा घोषित इनका जो कार्यक्रम था उसके तहत यहाँ पर अधीक्षक अभियंता सुरेंद्र देसवाल को यहाँ पर सीएम के नाम ज्ञापन सौंपा है। तो बता दें आप लोगों को, कर्मचारी चाहते हैं कि इनको कैशलेस मेडिकल की सुविधा, पुरानी पेंशन बहाली, सातवें वेतन आयोग का लाभ, साथ में समान काम समान भत्ता, कच्चे कर्मचारियों को पक्का करने जैसे इन्होंने यहाँ पर मांगे उठाई हैं जो पीडब्ल्यूडी मैकेनिकल कर्मचारी हैं। यमुनानगर से देख लीजिए, कर्मचारियों की मांगों के प्रति गंभीर नहीं है स्थानीय प्रशासन। जी हाँ, ये आरोप लगाया है नगर पालिका कर्मचारी संघ हरियाणा ने। जी हाँ, यहाँ पर जो कर्मचारी हैं वो प्रदर्शन कर रहे हैं। इनका कहना है कि कई बार अधिकारियों को अवगत करवाया जा चुका है अपनी मांगों से, लेकिन समस्याओं की तरफ किसी का भी ध्यान नहीं है। इनकी प्रमुख मांग है समान काम समान वेतन को लागू किया जाए, जो कि कई जगह पर हो चुका है। कच्चे कर्मचारियों को पक्का किया जाए, पुरानी पेंशन स्कीम लागू करके ठेकेदारी प्रथा को बंद किया जाए। तो ठेकेदारी प्रथा का विरोध यहाँ पर कर्मचारी कर रहे हैं, नगरपालिका परिषद के जो कर्मचारी हैं। रोहतक से देख लेते हैं, मांगे नहीं मानी तो अभियंता के खिलाफ करेंगे नारेबाजी। जी हाँ, Haryana government PWD mechanical worker union की दोस्तों बैठक हुई है जलघर में। तो बता दें यहाँ पर भी कर्मचारी नाराज हैं और यहाँ पर इन्होंने लिखा है कि बार बार लिखित में दोस्तों ज्ञापन देने के बावजूद भी, मौखिक आश्वासन दिए जाने के बावजूद भी किसी प्रकार की कोई यहाँ पर सुनवाई नहीं हो रही है। उप प्रधान ने कहा कि अधीक्षक अभियंता की तानाशाही व कर्मचारी विरोधी नीति की वजह से आज तक किसी भी समस्या का समाधान नहीं हुआ है। संगठन ने फैसला लिया है कि 15 अगस्त को उपरोक्त मांगों का समाधान बातचीत के माध्यम से नहीं किया गया तो 16 अगस्त से ही अधीक्षक अभियंता कार्यालय के सामने नारेबाजी करते हुए आंदोलन स्टार्ट कर देंगे। तो किस तरह से मजबूरी में कर्मचारी को आंदोलन करना पड़ रहा है आप लोग देख पा रहे हैं। चरखी दादरी में भी एक विवाद सामने आया है। चेयरमैन पर भ्रष्टाचार व पैसे लेकर नए कर्मचारियों को भर्ती करने का आरोप, विरोध किया तो पुराने कर्मचारी ही किए हैं हायर। जी हाँ, यहाँ पर दोस्तों कुछ कर्मचारी थे जो बताया गया है ऑटो टिपर चालक थे दोस्तों, ठीक है। तो यहाँ पर पुराने कर्मचारी को हटाकर नए कर्मचारी लगाने की कार्रवाई की गई थी, जिसका विरोध यहाँ पर बता दें बारह पार्षदों ने भी किया और जो कर्मचारी हटा दिए गए थे उनको तो करना ही था। तो बाद में जब विरोध होता हुआ नजर आया तो यहाँ पर जिस एजेंसी के थ्रू लगे हुए थे पुराने कर्मचारी, तो उन पुराने कर्मचारियों को वापस नौकरी पर रख लिया गया और काम पर उनको भेज दिया गया, चाबी देकर ये लीजिए आप अपना काम संभालिए। तो यहाँ पर नए कर्मचारी लगाने का विरोध कर रहे थे बारह पार्षद और जो पुराने कर्मचारी थे। तो नगर परिषद में काम कर रहे पुराने सत्ताईस कर्मचारियों को हटाने के विरोध में यहाँ पर गेट पर प्रदर्शन करते हुए आप लोग देख सकते हैं। तो किसी की नौकरी ऐसे बगैर बेवजह से नहीं छीननी चाहिए, क्योंकि एक छोटी छोटी नौकरियों पर बहुत सारे लोगों के घर चले हुए हैं। राजौंद से देख लेते हैं अगली खबर। यहाँ पर राजकीय अतिथि अध्यापक मंच देगा राज्य मंत्री को ज्ञापन। जी हाँ दोस्तों, राजकीय अतिथि अध्यापक संघ यानी कि जो गेस्ट टीचर है दोस्तों, जो स्कूलों में काम कर रहे हैं हरियाणा के सरकारी स्कूलों में, उन्होंने नियमित करने की मांग को लेकर जो बाल विकास मंत्री हैं, महिला एवं बाल विकास मंत्री कमलेश ढांडा, उनको ज्ञापन देने का प्रोग्राम बनाया हुआ है। तो इन्होंने यहाँ पर बताया है भाई किस तरह से कर्मचारी चाहते हैं कि इनको नियमित किया जाए। इन्होंने बताया कि जब जो जंतर मंतर पर दिल्ली में अतिथि अध्यापकों ने दोस्तों नियमित करने की मांग को लेकर आवाज़ उठाई थी, तो उस समय जो इनके प्रदेश अध्यक्ष थे भाजपा के रामविलास शर्मा, ठीक है, तो उस समय वो यहाँ पर धरने पर आए थे अतिथि अध्यापकों के, और उन्होंने पहली कलम से ही सरकार आते ही जो है गेस्ट टीचरों को पक्का करने का वादा कर दिया था और लिखित में घोषणा पत्र में भी उन्होंने डाला था कि भी जैसे ही इनकी सरकार आएगी, यानी कि बीजेपी की सरकार आएगी, तो हम अतिथि अध्यापकों को पक्का कर देंगे। लेकिन 10 साल बीत जाने के बावजूद भी आज जो है बीजेपी को अपना वादा याद नहीं आ रहा है, ऐसा यहाँ पर आरोप लगाया है गेस्ट टीचरों ने। तो यहाँ पर अपनी मांगों को लेकर ये ज्ञापन देने जा रहे हैं। बता दें आप लोगों को राज्य मंत्री कमलेश ढांडा को। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर देख लीजिए आज मंत्रियों और यहाँ पर बताया गया सांसदों विधायकों को ज्ञापन देंगे आशा वर्कर। जी हाँ दोस्तों, आज यहाँ पर प्रदर्शन करने जा रही हैं आशा वर्कर, जो मंत्री हैं विधायक हैं उनको ज्ञापन देने जा रही हैं। बता दें आप लोगों को तीन दिन की हड़ताल इन्होंने स्टार्ट की थी आठ अगस्त से, लेकिन कोई ध्यान नहीं दिया गया सरकार की तरफ से, कोई कानों पर जू नहीं रहेंगी किसी सरकार के मंत्री पर, अधिकारी पर। तो नाराज होकर आशा वर्करों ने सत्रह अगस्त तक ये हड़ताल बढ़ा दी है और आज ये प्रदर्शन करने जा रही हैं। बता दें कि पूरे प्रदेश में लगभग बीस हजार जो आशा वर्कर है वो दोस्तों हड़ताल पर हैं, यहाँ पर अपनी मांगों को लेकर। यहाँ पर देख लीजिए कुरुक्षेत्र से आशा वर्करों की हड़ताल जारी, आज विधायक को सौंपेंगे ज्ञापन। तो यहाँ पर भी ज्ञापन सौंपने जा रही हैं आशा वर्कर। फतेहाबाद में देख लीजिए आशा वर्कर के मानदेय को लेकर झूठ बोल रहा है स्वास्थ्य विभाग। जी हाँ, आशा वर्करों ने यह आरोप लगाया कि स्वास्थ्य विभाग झूठ बोल रहा है उनके मानदेय को लेकर। आशा वर्करों ने बोला है कि जो स्वास्थ्य विभाग का दावा है कि उन्नीस हजार रुपये मानदेय दिया जा रहा है आशा वर्कर को, वो बिल्कुल झूठ है। आशा वर्कर को मात्र चार हजार रुपये फिक्स दिए जा रहे हैं और कुछ इंसेंटिव मिलाकर औसतन यानी कि एवरेज अगर निकालें तो पिछहत्तर सौ रुपये महीने के आसपास इनके पड़ते हैं। इसमें से ढाई हज़ार तो इनके किराए वगैरह में इधर उधर आने जाने में ही खर्च हो जाते हैं, जो काम के लिए आना जाना पड़ता है इनको अपने काम करने के लिए। इनसे ऑनलाइन ऑफलाइन और जो फील्ड का काम है उसको करवाने के लिए भी इन्हें बाध्य किया जाता है और अलग अलग काम थोप दिए जाते हैं, लेकिन उनके हिसाब से इनकी सैलरी नहीं बढ़ती है। दो हज़ार अठारह के बाद से काम इनके कई गुना बढ़ गए हैं, लेकिन आज तक सैलरी नहीं बढ़ी है। तो आशा वर्करों ने यहाँ पर स्पष्ट कर दिया है कि इनकी मांगें नहीं मानी जाती हैं तो ये प्रदर्शन को जारी रखेंगे। जिनसे भी देख लीजिए आशा वर्करों को बिना वेतन और बिना प्रोत्साहन राशि के काम करने को किया जा रहा है मजबूर। तो यहाँ पर बिना प्रोत्साहन राशि यानी कि ये जो आशा वर्कर वो चाहते हैं कि जितने भी तरह के काम सरकार सौंपती है, अलग अलग जिम्मेदारी देती है, तो अलग अलग उसके हिसाब से इनको इंसेंटिव, इनको अलग अलग काम के लाभ इनको दिए जाने चाहिए ताकि इनकी सैलरी में थोड़ा सा इजाफा हो जाए। अब चार हज़ार रुपये में अगर तो कुछ होना नहीं है तो चार हज़ार में अगर अलग अलग काम के जो इनसे करवाए जाते हैं, अगर उसमें कुछ इंसेंटिव जुड़ जाए, कुछ अन्य लाभ जुड़ जाए तो इनकी सैलरी भी ठीक ठाक यहाँ पर हो जाएगी। और अंतिम में देख लेते हैं लास्ट खबर यहाँ पर, अधिसूचना जारी, सरपंचों को पाँच हजार व पंचों को सोलह सौ रुपये मानदेय। जी हाँ, पहले ये मुख्यमंत्री साहब ने सिर्फ घोषणा की थी, अब इसका ऑफिशियल नोटिफिकेशन जारी हो चुका है, अधिसूचना जारी हो गई है कि अब सरपंचों को जो पाँच हज़ार रुपये दिए जाएंगे सरकार की तरफ से और जो दोस्तों सोलह सौ रुपये दिए जाएंगे पंच को, ठीक है। तो यहाँ पर ये थी दोस्तों आज की सारी की सारी outsourcing कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें। अगर आप भी चाहते हैं हरियाणा में एजुकेशन से रिलेटेड कच्चे कर्मचारी जुड़ी खबरें समय पर पाना तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों साथ शेयर करें। Thank you very much.